एजु सीकर में आपका स्वागत है क्या आप international relation subject को पढ़ने के लिए काफी struggle करते हैं आपको पता है markets में कुछ standard books available है जहां से international relation को पढ़ा जा सकता है लेकिन इतनी books available है पता ही नहीं चलता कौन सी कताब को पढ़े कैसे हमारा syllabus cover होगा इतने लंबे लंबे chapters लिख लखे होते हैं और कुछ books में तो इतनी tough vocabulary लिख लखी होती है कि dictionary को साथ में लेकर बैठना पढ़ता है तब जाकर कुछ साय समझाना शुरू होता है इतना सब कुछ करने के बावजूद भी students को ऐसा लगता है कि international lesson का जो subject है उनका अभी भी week है अभी भी international lesson के subject पर अच्छी तरह से पकड़ नहीं बन पा रही है और पता ही नहीं चलता कि कौन सा relevant material है जो उनके exam के लिए उन books में से पढ़ना चाहिए इसलिए ये समझनी आती कि कौन से topic को पढ़ा जाए कौन से topic को ना पढ़ा जाए कहां से पढ़ा जाए कहां से ना पढ़ा जाए ये सारी मुश्किल international lesson में आती है जब पढ़ने के लिए कुछ चीजे समझे आने शुरू होती है तो फिर हमें MCQ नहीं मिलते practice करने के लिए क्योंकि हमारा exam तो objective question पूछता है MCQ पूछता है MCQ भी practice करने से कहीं मिल जाए तो topic wise MCQ नहीं मिलते क्योंकि अगर topic wise MCQ नहीं मिलते तो पता कैसे चलेगा कि किस topic में से क्या पूछा जाएगा हम ऐसे ही topics को पढ़ते रहते हैं और इसके साथ सबसे बड़ी बात एक precise और crisp notes नहीं मिलते है नोर्स मिलते हैं तो irrelevant सी बाते लिखी होती है unnecessary सा material दिया होता है जितना मरजी पढ़ लो फिर जब exam में बैठते हैं तो question कोई और ही पुछे जाते हैं तो ये सारी problems को solve करने के लिए इसलिए मैंने internationalization का ये course आपके लिए त्यार किया है ये course आपकी ये सारी problem solve करेगा और internationalization subject को आपका बहुत improve करेगा तो चलिए जानते हैं इस course में आपको क्या मिलेगा इस course में आपको 40 plus video lecture मिलेंगे जो बहुत ही easy और असान बाशा में मैं आपको समझाऊंगा जैसे कि आपको पता है मैं अपने channel पर पढ़ाता हूँ और इसके साथ मैं आपको 5 bonus lecture भी दूँगा ये bonus lecture होंगे जिसमें कुछ important topics की revision को cover किया जाएगा MCQ की हम कुछ session conduct करेंगे इसमें कुछ बच्चेों के जो doubts है उनको लेकर भी videos इसमें add की जाएगी current affairs को मैंने detail में इन videos में cover किया है जो international organization है उनके recent सुमीत है कुछीवन सुमें है क्या decision लिये गए है उन सुमीत में क्या theme था और कोई major agreement या major decision लिया गया है इन सब भी current affairs को पढ़ना होता है लेकिन current affairs तो बहुत सारे मिल जाते हैं लेकिन हमारे जो exam specific current affairs होते हैं उनको पढ़ना है उनको cover किया है मैंने इस course में इसके साथ हर topic के आपको PDF notes भी दिये जाएंगे पढ़ने के लिए और उन topics में जो important keywords हैं उनको already मैंने highlight किया हुआ है bald किया हुआ है तांकि आप चो है अच्छी तरह से memory में retain कर सको उन बातों को इसके साथ आपको mcq मिलेंगे वो भी topic wise practice करने के लिए सभी के सभी mcq नए होंगे किसी भी और platform कहीं पर भी ने देखे होंगे क्योंकि हमने खुद बैट कर बड़ी मेनस से इन mcq को त्यार किया है तांकि आपके हर topic को अच्छी तरह से polish कर सके और फिर हम doubt session भी conduct करेंगे इस course में क्योंकि अगर आपको video lecture दे दियेगे और आपको notes भी दे दियेगे mcq भी आपने solve कर लिए तो फिर भी आपको doubts तो आएंगे ही ऐसा आपको कभी भी नहीं महसूस होगा कि आप अकेले त्यारी कर रहे हो जब doubt session होगे तो मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा आपके doubts लेता रहूँगा और उसको clear करता रहूँगा इसलिए आपको एक private telegram group का access दिया जाएगा जिसके जरीए आप अपने doubts को जो है race कर सकेंगे और यही नहीं इसके साथ आपको जो दो international lesson को हम books launch करेंगे वो बिल्कुल free provide कराई जाएगी अगर आप course में enroll करोगे इस international lesson books में क्या होगा पहले वो भी देख लेते हैं इसमें जो UGC net का slabor से वो पूरा cover किया जाएगा मतलब सभी के सभी topics cover किये जाएगे किसी भी एक topic को भी निशोड़ा जाएगा point wise explanation होगी इस books में जिससे आप और भी ज़्यादा जल्दी से त्यारी कर सकेंगे simple English में ने use की है इन e-book को create करने में तो आपको कोई मुश्कल नहीं आएगी language को समझते हुए 500 MCQ जो MCQ की booklet एक question bank देंगे अलग से उसमें 500 plus MCQ cover करेंगे जिसको इस तरह से कुछ divide किया जाएगा 300 plus जो होंगे वो previous year question होंगे आपके जो UGC net में exam में आ रखें और हर question की मेंने answer की में detailed explanation एड की है तांकि आप और भी अच्छे से questions को समझ सकें और इसके साथ 200 plus हम topic wise most expected MCQs cover करेंगे international relation के topic wise MCQ cover करने से आपको और भी ज़्यादा clarity आएगी उन topics की आपको पता चलेगा कि आपका वो topic clear हुआ है या नहीं इसलिए ये जो books है ये भी बहुत important है और ये इस course का part है और जब इन books को publish किया जाएगा इसका price होगा rupees 450 लेकिन जो student हमारे course में enroll करेंगे उनको अलग से payment करने के जुरूरत नहीं है उनको ये course का part है course में ही free e-books provide कराई जाएगी तो चलिए course की price के बारे में जानते हैं और early bird offers को समझते हैं उरिजिनल प्राइस इस course का रहेगा 1499 लेकिन जो early bird offer में student enroll करेंगे उनको काफी discount मिलेगा उनको 1499 rupees पे नहीं करने पड़ेंगे तो early bird offers हम 3 level पर offer कर रहे हैं पहले 100 students जो enroll करेंगे उन्हें सिरफ रूपी 555 यानि 555 rupees पे करने होंगे which means जो first slot होगा 100 students का उन्हें रूपी 555 ही देने पड़ेंगे लेकिन अगर आप enroll करते हो 101 और 300 students के slot में तो आपको रूपी 777 देने होगे और 301 से अगर 500 students के slot में enroll करोगे तो आपको रूपी 999 देने होगे तो इस slot में 3 level पर ये early bird offers काम करेगी इसलिए heavy discount को अगर avail करना चाहते हो तो first 100 students के slot में ही enroll कर लेना और जो हमारे चैनल के advanced member है जिन्होंने हमारे चैनल की membership ले रखी है उनको मैं अलग से discount प्रोवाइट कराऊंगा वो मुझे email कर सकते हैं theaducecker at gmail.com पर तो उने मैं बता दूँगा कि उनका discount क्या है वो कैसे avail कर सकते हैं तो चलिए अब course के अंदर जाकर देखते हैं और देखते हैं कि course को कैसे enroll कर सकते हैं तो सबसे पहले आप अपने browser को open कर लोगे चाहे mobile पर चाहे laptop पर क्योंकि course कहीं पर भी play हो सकता है aduseaker.in आप अपने browser पर टाइप करोगे और website खुल जाएगी यहाँ पर first number पर आपको यह course दिखाई देगा इस course पर क्लिक करते आप course की थोड़ी जानकारी आपको मिल जाएगी इस description में यह course में कौन-कौन enroll कर सकता है किस exam के student enroll कर सकते हैं और इस course के benefit क्या है और इसके साथ आप content भी अच्छे से देख सकते हैं क्लिक करके कि इनमें किन topics को cover किया गया है जैसे कि first content है इसको open करके आप देख सकते हैं किसमें internationalization की theories कौन-कौन सी cover की है, idealism, realism, structural marxism, neo-liberalism, neo-realism, social constructivism, critical internationalization theory, feminism, post-modernism, so आप यह देख सकते हैं, तो हर video के साथ आप देख सकते हैं कि आपको notes और MCQ provide करवाए जाएंगे और इसी तरह आप देख सकते हैं कौन से concepts को cover किया है और भी आप देख सकते हैं changing nature of war nuclear weapons के बारे में conflict resolution, यह जो नए topic है debt runs, conflict transformation इन सभी को cover किया जाएगा then United Nation के बारे में peace and development program, जो UN का है humanitarian intervention, यह सभी topics को cover किया जाएगा, यह detail अब आप खुद जाकर जो है देख सकते हैं, तो मेरा काम है अब आपको यह बताना कि course में enroll कैसे करना है, enroll now पे आप click करेंगे, तो enroll now पे जब कर सकते हैं, और अगर आप detail fill नहीं करना साथ चाहते हैं, तो सीधा facebook यह Google login कर सकते हैं, तो क्योंकि मैंने account इस पे already बना रखा है, तो मैं सीधे ही इसमें अब login कर लूँगा, तो अब मैंने अपने account में login कर लिया, यहाँ पर देखिए प्रोवाइड कराया जाएगा, वीडियो को इसलिए पूरा देख कर जाना, enroll now पे क्लिक करेंगे, तो payment की यह option आ जाएगी, जिसमें आपको बताया जाएगा, आप कितने charges है, और convenience fees का मतलब है, GST और transaction charges 3 rupees जो है, वो लेगेंगे, तो आप यहाँ पर net banking, credit card, debit card कुछ भी select कर सकते हैं, जैसे भी आप payment करना से चाते हैं, अपनी convenience के accordingly कर सकते हैं, तो अब मैं payment करके दिखाता हूँ कि उसके बाद आपको कौन सा page दिखाई देगा, तो payment हो जाने के बाद आपको message आएगा कि आपकी payment successfully हो चुकी है, और then आप go to collection पे click करोगे, तो यहाँ पर आपने जो भी कुछ हमारे website से purchase किया होगा, वो यहाँ पर आ जाता है collection पर, तो आप यहाँ पर course पे click करेंगे, और then आप course के insight चले जाएंगे, तो इस course में आप दे सकते हैं, जैसे भी अपने ही साफ से increase और decrease कर सकते हैं, और एक बात मैं और बताना चाहता हूँ, हमने अपनी सभी videos को optimize किया है, तो अगर आप full actually में भी videos देखते हो, तो भी आपकी जो 15 minute की video 100 MB से कम data यूज़ करेगी, तो data भी आपका साथ में save होगा, तो इस तरह है, इस highlight point या bold point को बड़े द्यान से देखिए, यह बहुत काम आएंगे revision करने के time पर, जैसे की Relief Normal Angel की great illusion book है, और इन्होंने illusion की बात किये, किस illusion की बात किये, यहाँ पर लिखा हुआ है, it is an illusion that war is beneficial for the winner, ओके war यह मानते हैं कि यह एक illusion है, कि winner के लिए beneficial होती है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, यह opposite है, तो यहाँ पर आप इन जो keywords को जो bold किया है, यह बहुत काम आते हैं revision करने वक्त, तो इसके साथ आप नीचे जाएंगे, देन आपको यह idealism के MCQ मिल जाएंगे, बहुत टोपिक जैसे कहां, मैं MCQ परवाइड कराऊंगा, तो उसको आप solve कर सकते हैं, हाँ topic के आपको 55 MCQ मिलेंगे, नीचे answer की भी है, और explanation भी साथ में मिल रखी है, तो आप इस तरह से cover कर सकते हैं, अपने हाँ topic को, तो जब आप 55 MCQ हाँ topic के cover करेंगे, तो most expected MCQ हुई है, जो मतलब topic वाइज MCQ है, यह दोसों से भी जादा हो जाएंगे, जब आप cover करने जाओगे, तो चलिए अब course पर वापस जाते हैं, और यही नहीं सिर्फ videos और यह MCQ तो दिखा दिए, एक और मैं आपको खजाना दिखाता हूँ course का, यह है internationalization का previous year question का question bank, तो उसको अब देखते हैं, तो UGC net के previous year जो question है, 2012 से तिल 2020, internationalization के जितने भी question आ रखे हैं, उन सभी को आपको यह question bank मिल जाएगा, सिरफ question नहीं मिलेंगे, रैदर आपको उसके साथ detail answer की भी मिलेगी हर year के नीचे, तो यह मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आएगा, तो यह आप देख सकते हैं, answer की यहाँ पर June 2012 की detail में मिल जाएगी आपको, ठीक है, answer की के साथ explanation भी, so यह question bank 136 page का है, तो और आम से इस question को भी solve करिए, यह 300 से भी जादा question है, solve करने के लिए, आपके लिए, तो जब आप इन question को भी solve कर लेंगे, जो मैं नोटस दे रहा हूँ, उनको भी करेंगे, पढ़ेंगे, और जो मैं M.CQ प्रवाइड कर आ रहा हूँ, उनको भी करेंगे, तो एक holistically त्यारी हो जाएगी, exam में confidence से बेटेंगे, और answer को भी अच्छे तरह से attempt कर सकते हैं, एक और चीज़ों मैंने इस बदानी है, कि इसमें यहां तक सभी वीडियोस को मैंने cover कर रखा है, मलब इसमें international organization Asian तक cover कर रखा है, लेकिन अभी जो contemporary challenges के कुछ lecture है, वो आने हैं, तो वो coming soon लिखा है, तो वो जल्दी आने वाले दुनों पर आपको वो भी मिल जाएंगे, और उसके साथ notes और MCQ दोनों ही मिल जाएंगे, तो यह रही मेरी तरफ से course के बारे में full detail, और अगर आपका फिर भी कोई question है, आप नीचे comment करके पूछ सकते हैं, या मुझे theadjuseeker at the rate gmail.com पर email करके detail में कुछ पूछना है, तो पूछ सकते हैं, तो जल्दी से आप enroll कर लिजिए, किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, enroll now पर click किजिए, और जल्दी से enroll किजिए, और मैं आपको course के अंदर मिलूँगा internationalization की डेर सारी जानकारी लेकर, तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू